नमस्कार जी न्यूज इंडिया के परिवार की ओर से आप सभी देश्वासियों को नवरात्री की हार्दिक शुभकाम नाए शामली की कहरानों में मिशन सक्ति अभ्यान के तहट रेले निकाल कर सीओवे कोतवाले प्रभारी ने पुलिस चोकी में लगाई चोपाल इस दोरान उन्होंने नारी शक्ति को समझाते हुए कहा कि विश्यम परिस्थितियों में कोई घबराना नहीं चाहिए बलकि पुलिस से सहायता लेनी चाहिए उन्होंने हैल्पलाइन नंबरों से भी अवगत कराया दरसल आपको बता दे कि शामली के कहराना में महिलाओ एवं बच्चों के शशक्ति करन हेतु चलाय जा रहे मिशन सक्तिया भ्यान के तहट इमाम गेट पुलिस चोकी पर सीयो जितेंद्र कुमार वै कोत्वली प्रभारी निरिक्षक पेमवीर सिंग राना द्वारा कस्वे में रैली निकाल कर एक चोपाल का आयोजन किया गया इस दोरान महिला उपने रिक्षक अंजो सिंग द्वारा उपस्थित महिलाओ को मिशन सक्टी अभियान के बारे में विस्तार से जानकारी दे गई उन्होंने बताया कि यदी कोई समस्या उत्पन हो रही है तो वुमैन पावर लाइन, महिला हेल्प लाइन, उखे मंत्री हेल्प लाइन, पुलिस आपात कालिन सेवा आदी पर अपनी शिकायत दर्ज कराए जिस पर उनकी ततकाल सहेता की जाएगी वही सियो वै कोतवाली प्रभारी ने कहा कि यदी बच्चा घर आकर किसी भी घटना के बारे में परीजनों को जानकारी दे तो उसे भी गंभीरता से ले क्योंकि बच्चा कभी जूट नहीं बोलता और पुलिस को पुरे मामले से अवगत कराए इस दोरान उन्होंने कहा कि किसी भी विशम परिस्थितियों में घब्राना नहीं चाहिए बलकि डट कर मुकाबला करना चाहिए पुलिस के भी साहिता ले उन्होंने सुरक्षा संबंधी भी दिशा निर्देश दिये सियों ने बताया कि 17 अक्टूबर से यह अभियान विशेश रूप से 25 अक्टूबर तक चलेगा हाला कि इसके बाद भी अभियान जारी रहेगा महिलाओं की सुरक्षा और उनके सम्मान महिलाओं चाहिए जो अवियान है उसके अंतरगत आज हमने इमाम गेत चोकी पर महिलाओं की शुरक्षा से संबंधी और उनकी रक्षा से संबंधी जो यहां पे उनको आवस्यक दिशा निर्देश दिये गए और साथ ही जो उनकी समस्या हैं उसको भी हमने नोट किया है और कुल मिलाके जो महिलाओं की सुरक्षा से संबनित जो भी आदेश निर्देश हैं उन सभी से इनको अवगत कराया गया 10-90 जो हमारा वुमेन पावर लाइन है उसके बारे में इनको अवगत कराया गया उसके आप किस तरह से समस्या अपनी बता सकते हैं साथ ही जो 112 है हमारा नमबर उससे भी इनको अवगत कराया गया कि उसके भी आप अपनी समस्या बता सकते हैं साथ ही जो हमारी एंटी रोम्यो टीम खाना टेरना पर है उसके सम्मन में भी इनको बताया गया कि उसके दोबरा भी जो चेपिंग की जाती है उनकी सुरक्षा के लिए वो इस्कुल कोलीज हो या भीड़गार वाले बाजारों जहां पर महीलाएं खरीदारी के लिए जाती है तो कुल मिला के जो हमारी सरकार की गैड्राइन है और उसके उनुसार इन महीलाओं को हमने जावरूप करने का परियास किया है और साथ ही इनसे की जो हम पुलिस और परशाशन सदे इनकी सुरक्षा और सम्मान के साथ हैं उन सब चीजों से इनको अवगत कराए गया यह पूरे जन्पद में यह कारियकरम चल रहा है और इसमें परते दिन अलग-अलग लक्ष निर्दारित किये गए हैं आज उसी में हमने चोपाल के माध्यंग से जो महिलाएं थी यहां की इस चोकी छेत्र के उनको बुलाके उनको पूरा जाबरूप करने का हमारा प्रियास यह अभियान तो अपरेल तक चलेगा अगले चैत्र जो नवरात रहेगा तब तक यह अभियान चलेगा और अभी हमारा विशेश जो फोकस है वो 17 तरीक सर्जो 25 तरीक हमारा विशेश अभियान है उसके हमारा ज्यादा फोकस है